अमरपाटन नगरपरीसाद अध्यक्ष समर सिंग ने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट शेयर कि ती जिसमें उन्होंने अध्यक्षपत से स्तिफा देने की बात कई थी। यह पोस्ट काफी वरिल हुई लेकिन समर सिंग ने अब अपने अध्यक्षपत से alliberate कि बात को सीरे से खा ने खुद अपने इस्तिफे की बात कही थी लेकिन अब वो अपने अध्यक्ष पद में बने रहने की बात कह रहे हैं और बॉया दिया जाएगा नगर परीष ने कहा कि यहां पर से उपियंतरी का ट्रांसफर किया गया है जो हर नगर परिशत में विवादित हैं जैसे यहां का विकास नहों सके अमय सिंग ने कहा कि यहां के कर्मचारियों की उपर दवाब डाला जाता है कि कोई भी कॉंग्रेसी पारश्यत की नहीं सुनना है और नहीं अध्यक्ष की सुन वो बार बार कलेक्टर के पास जाते हैं मुझे हटाने की मांग को लेकर और नहीं यहां पर विकास कोई काम होने दे रहे हैं नगर परिशत अध्यक्ष ने भाजपा विधायक पर आरोप लगाते हुए कहा कि एक साल से यहां विकास कोई काम नहीं हुआ और इसके जाता है कि कल 12 बजे 11 बजे नगरपल का कारेयरे में आप लोगाईएगा मेरे द्वार ब्यान दिया जाएगा वह जो ख़वा निकली है वो गलत निकली है जो एक साल से काम नहीं हुआ है नगर पंचायत के अंदर इसका पूरा दाईत भाजपा विधायक रामकलामंजी अह बेग रहे है तकली हुआ अह बेग रहे है तकली हुआ